majid ali तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोच रही, उसे जनता ने ठुकरा दिया।
रावण की जहां तक बात रही, वो तो रावण पहले भी थे, रावण आज भी है, रावण हमने नहीं लगाया।
चंद्रशेखर जी रावण ने पहले भी लोगों को भड़काया, यहाँ झगड़े किए, उन पर मुकदमे हैं, उस चीज के सबूत है वो।
तो उस समय majid ali कहाँ चले गए थे? अगर वो बुजदिल नहीं थे तो majid ali ऐसे ऐसे झगड़ों में साथ आते।
imran masood एक दबंग नेता की छवि रही है, प्रशासन से भी टकरा जाता है, कई बार टकराया है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। नगीना से सांसद चंद्रशेखर आजाद के ईद और नमाज पर दिए गए बयान पर अब राजनीति शुरू हो गई है। imran masood का कहना यह है कि सड़क पर पढ़ी गई नमाज तो अल्लाह को भी कबूल नहीं है। इधर imran masood ने यह बयान दिया है तो muslim samaj के ही कुछ नेता अब imran masood पर उंगली उठाने लगे हैं। अभी बहुजन समाज पार्टी से सहारनपुर से लोकसभा का चुनाव लड़े majid ali ने imran masood को डरपोक और बुजदिल सांसद बता दिया है। आज इस पूरे प्रकरण पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ saharanpurloksabha से जुड़े हुए कुछ लोग हैं। इन बयानों पर इनका क्या कहना है, शुरुआत सर हम आपसे करेंगे। जिस तरीके से imran masood ने कहा है कि सड़क पर पढ़ी गई नमाज तो अल्लाह को भी कबूल नहीं है, तो imran masood के इस बयान के पीछे क्या राजनीति है जिस तरीके से लोकसभा में उन्हें सर्व समाज का वोट मिला है?
देखो, एक वैसे तो हम देखो खिलाफ वाले इमरान के भी, पर इस बार हमने उसे वोट दिया क्योंकि उसके हमने काबिलियत देखी उस आदमी में, सर्व समाज के लिए काम करने वाला लड़का है imran masood, और किया भी है, कर भी रहा है, और कोई भड़काने वाला ऐसा बयान नहीं। हालांकि गलतियां सबसे हो, हो सके उससे भी एक आध बार गलती हुई, बयान ऐसा दिया गया उस पर भी, मोदी के खिलाफ दे दिया था बोटी बोटी वाला, पर वैसा आदमी वो है नहीं। हमने जांचा परखा तब उसे वोट दिया है, और वो आज सर्वमान्य नेता है। जो बात वो कह रहा है वो सभी धर्मों का सम्मान करने वाला आदमी है imran masood. क्योंकि इस्लाम धर्म में ये कहते हैं कि अगर कहीं दो आदमी ऑब्जेक्शन कर रहे हैं यहाँ नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, तो वे लोग वहां की नमाज को ये मानते हैं कि लगेगी नहीं, अल्लाह कबूल नहीं करेगा। इसलिए ऐसी कोई भी बात इमरान ने गलत कही नहीं, सही कहा। जहां तक दूसरे लोगों की बात है, जैसे चंद्रशेखर रावण जी की बात है, उन्होंने जो बयान दिया है उसमें लगता है कि हाँ उनका कुछ स्वार्थ है उसमें छुपा हुआ। वोट की राजनीति, वो अपनी पार्टी को हरिजन और ये क्या बोलते हैं मुसलमान को एकजुट करना चाहते हैं। इसमें स्वार्थ नजर आ रहा, भड़काऊ भाषण मैंने पहले भी बताया था कि ये समाज के लिए ऐसे लोगों का एक जिम्मेदार आदमी, आज वो भी माननीय सांसद है, तो ऐसे लोगों का बयान ठीक नहीं है। इमरान भाई का भी ठीक है। और majid ali की जहां तक बात है उस पर भी मैं कह दूं, majid ali तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोच रही, उसे जनता ने ठुकरा दिया और उसकी जो पार्टी थी bsp उसने ठुकरा दिया, तो वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोच रही है। तो उससे अनर्गल बयान चंद्रशेखर की तरह वो भी अनर्गल बयान दे रहा। हालांकि चंद्रशेखर एक सांसद बन गए, वो कुछ है ही नहीं, तो इसलिए majid ali तो अपनी खींच निकाल रहे हैं।
majid ali का कहना यह है कि imran masood सांसद जरूर हैं, कोई मुफ्ती थोड़ा ही हैं जो इस प्रकार का एक तरह से वो फतवा जारी कर रहे हैं।
फतवा imran masood तो जारी नहीं कर रहा, वो तो सामाजिक बात कह रहा है, जो समाज में है बात उसको कह रहा, फतवा जारी नहीं कर रहा, सही बात को कह रहा। और सही बात कहने वाला सच्ची बात तो ऐसी कहें समाज में जैसे किसी का गोली मार दी हो, मुंह पर सच्ची बात कहना। तो majid ali वगैरह तो ये भड़काऊ भाषण वाली बात कर रहे हैं, समाज में हिंदू मुस्लिम की खाई पाटने की वो कर रहे हैं कोशिश, पर ये खाई पटेगी नहीं। आज हमारा जो सर्वमान्य नेता imran masood है वो ऐसे काम होने नहीं देगा जनपद में। आप कहीं भी बात कर लेना, आ, आ, ऐसी कोई भड़काऊ वो आने की नहीं।
imran masood को नमाज के बारे में ज्यादा ज्ञान हो सकता है या फिर चंद्रशेखर आजाद को?
भाई देखो, मुस्लिम को तो मुस्लिम के बारे में ज्यादा ज्ञान होगा। भाई imran masood तो मुस्लिम है, उन्हें ज्यादा ज्ञान है और उन्होंने बात सही कही, सर्व समाज उनकी बात मानता है। imran masood एक दबंग नेता की छवि रही है, प्रशासन से भी टकरा जाता है, कई बार टकराया है। majid ali तो क्या है, बाहर का आदमी है ये, आठ दिन वहां है और एक दिन यहाँ है वो, तो ये तो बाहर का आदमी यहाँ आग लगा करके भागने वाले, ये जल्दी मुकदमे में फंस जाएंगे यहाँ।
नहीं, चंद्रशेखर तो यहीं के हैं, जनपद सहारनपुर के ही हैं, आपके पास पड़ोस के ही रहने वाले हैं।
चंद्र चंद्रशेखर जी रावण ने पहले भी लोगों को भड़काया, यहाँ झगड़े किए, उन पर मुकदमे हैं उस चीज के, सबूत है वो, मुझे प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। इसी तरह भड़का करके मैं मुस्लिमों को साथ लगाना चाह रहे हैं। ऐसा नहीं है मुस्लिमों में कुछ लोग भड़काऊ नहीं है, वे लोग उसके साथ लगेंगे और एक परसेंट दो परसेंट वोट का उसे फायदा हो जाएगा। ज्यादा वोट तो आज आदमी समझदार हो गए समाज में, सभी समाज में, ऐसे ज्यादा भड़कने के नहीं है चंद्रशेखर रावण के कहने से लोग। पर ये
हमने जब आपका पहले स्टेटमेंट लिया था तो उसके बाद जब वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो dalit samaj के बहुत से लोगों ने ये कमेंट किया कि ये तो आज़ाद समाज पार्टी के वोटर ही नहीं है, इन्हें तो चंद्रशेखर आजाद की आज़ाद समाज पार्टी की मुखालफत करनी है। एक तरह से इन लोगों को ये हजम नहीं हो रहा है कि एक dalit samaj का बेटा संसद में चला गया है, सांसद बन गया है।
देखो, सांसद बनने पर हमने उनका सम्मान पहले भी किया जब नहीं थे, और अब भी करते हैं जब माननीय सांसद बन गए। और जहां तक उनसे हमारी चिड़ा चिड़ावट न थी न है, हम लोग बहुत सपोर्ट किया उन्हें। भारतीय किसान यूनियन ने, मैं भारतीय किसान यूनियन का सिपाही हूँ, उन्हें सपोर्ट किया और imran masood ने उन्हें सपोर्ट किया। तो आज ऐसा नहीं है कि हमने उन्हें सपोर्ट किया, वोट नहीं दी उन्हें, और ना देने के कह रहे हम उन्हें वोट भी नहीं देने के, पर ऐसा नहीं है यदि वो सम्मानित हैं तो उनका सम्मान करेंगे। ये नहीं है कि हम उनका सम्मान नहीं करेंगे, सम्मान से ही उनसे बात करते हैं और सम्मान से ही उनकी बात आगे भी करेंगे चंद्रशेखर की। पर उनका अगर कोई भड़काऊ बयान इस तरह का होगा जैसा मैं कर रहे हैं, उसकी निंदा बार बार करेंगे। जितनी बार में बोल लेंगे भड़काऊ उतनी बार हम निंदा करेंगे।
देश हिंदुओं का है या सबका, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबका है?
देखिए, देश तो ये सर्वधर्म का है, सभी धर्म का समान सम्मान है और सरकार हमारी कोई एक धर्म की नहीं करती, सभी धर्मों के छुट्टी भी करती है, उनके तीज त्योहार भी मनाते हैं, ईद पर भी साफ सफाई हो है। और मुस्लिम हमारा बहुत समझदार हो चुका है, इन लोगों के बहकावे में आने वाला नहीं है जैसे चंद्रशेखर राव ने भड़काया करके अपने साथ लगाना चाह रहे कुछ। हाँ, जैसे majid ali है, ये खिसियाई बिल्ली जो है, ये बाहर के लोग जो हैं इधर के, भारत के ही हैं, भारत के रहने वाले, पर भारत में भी तो किस्म किस्म के लोग हैं। ये भड़काऊ लोग हो गए majid ali वगैरह, ये जिम्मेदार लोग नहीं है। समाज ने ठुकरा दिया इन्हें, देखो जिताया तो नहीं, और इन्हें उनकी पार्टी ने भी ठुकरा दिया, हो सके इनके घर वालों ने भी ठुकरा दिया हो। हाँ, ये पैसा जरूर नंबर दो में नंबर एक में कमा रहे हैं, पैसे में जरूर ये लोग मजबूत है, मेरे जैसा पैसे में मजबूत नहीं है। पर देखो जी, बात साफ है, जहां कहीं परमिशन ले करके अभी सभी धर्मों के लाउड स्पीकर उतरवा दिए गए, जिस जिसने परमिशन ले ली, चाहे वो मंदिर है चाहे मस्जिद है, वहां चल रहे बज रहे हैं। तो सरकार यदि कोई कानून व्यवस्था के हिसाब से या किसी भी हिसाब से सरकार व्यवस्था चलाना चाह रही है तो मुसलमान भी सहयोग कर रहा है उसमें और हिंदू भी सहयोग कर रहा। मुसलमानों ने कोई आवाज नहीं उठाई। चंद्रशेखर जी से पहले किसी मुसलमान ने नहीं कहा देखो जी मेरे साथ अत्याचार हो रहा, मुझे सड़क पर नमाज नहीं पढ़ने दी गई, और नमाज तो पढ़ी जा रही, नमाज तो बंद नहीं हुई।
ईद की भी पढ़ी जा रही है, बकरा ईद की भी पढ़ी जा रही है और वैसे भी किसी भी समय देखिए ये देश सभी धर्मों से चल रहा है। मेरे मुस्लिम साथी भी हैं, मेरे छत्तीस बिरादरी में दोस्त हैं और हम लोग एक दूसरे के तीज त्योहार मिलकर मनाते भी हैं। ईद पर हम लोग भी उनके यहाँ जहाँ में भी हमारे यहाँ में है। होली दिवाली पर भी हम लोग एक दूसरे को सहयोग करते हैं। होली का बुरा मानते हैं रंग लगाने पर, फिर मिलना नहीं छोड़ते हुए आते हैं, चाहे हम उनका रंग लगा रहे या नहीं लगा रहे वो अलग बात है, पर हम लोग उनके यहाँ आना जाना अपना रखते हैं और वे लोग हमारा साथ दे रहे हैं, कोई भड़काऊ बात नहीं है।
अरुण जी, आप चंद्रशेखर आजाद को बार बार चंद्रशेखर रावण कह रहे हैं, एक तरह से उन पर ये रावण कहकर कटाक्ष कर रहे हैं। तो जिन लोगों ने, आपने पहले भी यही बोला था, जिन लोगों ने वो वीडियो देखा उन्होंने कहा कि ये देखिए एक तरह से चंद्रशेखर का उपहास उड़ाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उनके नाम के आगे रावण लगा हुआ है। रावण तो बहुत बड़ा पंडित था।
तो हम कब कह रहे हैं, खुद ही रावण लगा रहे थे, हमने रावण नहीं लगाया, लोग भी उन्हें रावण ही लगा रहे थे। अब कुछ समय से हुए आजाद लगाने लगे, अब चंद्रशेखर आजाद कह रहे हैं, हम भी चंद्रशेखर आजाद कहे। पहले रावण कह रहे थे हम लोग सहारनपुर के, अब उन्हें रावण कह की जगह आजाद लगाने लगे, आजाद कहने लगेंगे। तो जो उनकी इच्छा है वो लगा ले, हमें कोई ऐतराज नहीं है उस बात पर।
ठाकुर साहब, आपने चंद्रशेखर आजाद का बयान भी सुना, आपने imran masood का बयान भी सुना और अब majid ali का बयान भी सुना, तो मतलब क्या आपको समझ आई?
जहां तक majid ali की बात है तो majid ali क्योंकि चुनाव हार चुके और चुनाव हारने के बाद में न, जिस दिन चुनाव हारे अगले दिन ही बसपा पार्टी ने उन, उनको निष्कासित कर दिया। तो जब वो निष्कासित कर दिया और जब वो चुनाव हार चुके हैं, अब तो वे सोच रहे हैं कि मैं, मेरा क्या जनाधार रह गया, मैं कहाँ जाऊं, किस जगह जाकर मैं अपने को लोगों में ये शो करूं कि मैं भी एक सांसद का चुनाव लड़ा और सांसद नहीं बन पाया, लेकिन मैं बहुत बड़ी हस्ती हूं। केवल वो अपनी खींच मिटाने का काम कर रहे, बाकी और कोई ऐसी खास बात नहीं है। जो उनका बयान है, जो उन्होंने कहा कि imran masood जो है बुजदिल है और डर गए हैं, तो imran masood तो पहले से भी थे। imran masood तो तब भी थे जब उन्होंने deoband में उल्टी सीधी बातें कही थी, लेकिन आज वो उस बात को नहीं कह रहे हैं, आज तो वो उसका किनारा कर गए हैं। और imran masood ने तो यहाँ कहीं सहारनपुर में कई जगह ऐसे आंदोलन भी किए हैं जिनमें वो आगे रहे, और कई जगह उन्होंने चाहे सिखों के साथ झगड़ा हुआ हो, चाहे किसी और बिरादरी के साथ झगड़ा हुआ हो सहारनपुर में या कहीं जिले सहारनपुर में, उन्होंने जाकर अपना मध्यस्थता भी की है। तो उस समय majid ali कहाँ चले गए थे? अगर वो बुजदिल नहीं थे तो majid ali ऐसे ऐसे झगड़ों में साथ आते और अपनी बिरादरी को कहते कि मैं आपके साथ खड़ा हूं।
imran masood अपनी बिरादरी के साथ भी थे और दूसरे बिरादरियों के साथ भी थे। उन्हें जो उचित लगा उन्होंने उस समय उस तरीके का काम किया। और आज imran masood सांसद हैं और बढ़िया बात कर रहे हैं, तो आज जो उन्होंने अभी संसद में जो अपना स्पीच दी तो उसमें सहारनपुर के विकास की बात की, तो ऐसा ही होना चाहिए, सहारनपुर का विकास होना चाहिए। एलिवेटेड उन्होंने वो बनाने का, पुल बनाने का काम किया, की बात उठाई है, और भी बहुत कुछ मुद्दे उन्होंने यहाँ के उठाए हैं, बस स्टैंड की बात उठाई है और गडकरी जी से भी मिले हैं। तो इस तरीके की बात होनी चाहिए, यही तो विकास की बात है, यही तो। नहीं नहीं नहीं, अगर रोड बनेगी अंबाला रोड से और देहरादून रोड को अगर को, कोई पुल बन जग, बन गया इस तरीके का, एलिवेटेड रोड बन गई कोई ऐसी, तो उससे तो सारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब जाएंगे, सबको लाभ होगा। जितने वाहन भारी वाहन चलेंगे उनको भी लाभ होगा, सबको ही तो लाभ होना है, सबका ही तो विकास होना है। और जहां रोड जाएगी, जहां तक रोड रहेगी, उस पर जितने लोगों को रोजगार मिलेगा उसमें मुसलमान कहाँ नहीं आएगा। मुसलमान अपनी ठेली भी लगाएगा, मुसलमान अपने होटल भी खोलेगा, मुसलमान अपने और भी काम करेगा, तो क्या काम नहीं करेगा। और जब लोग आएंगे बाहर से तो और बिजनेस बढ़ेगा, और जब बिजनेस बढ़ेगा तो वो अपना विकास करेंगे। तो यही तो बात है, यही तो एक जलन है कि अब imran masood ने अपनी राह विकास की पकड़ ली, और विकास की राह पकड़ने पर ही उनको ये लग रहा है कि ये कहीं हमसे आगे न निकल जाए। बस केवल ये झगड़ा अहम का हो गया, बाकी और कोई झगड़ा नहीं रहा। और रावण की जहां तक बात रही, वो तो रावण पहले भी थे, रावण आज भी है।
imran masood ने जिस तरीके से बयान दिया है कि सड़कों पर पढ़ी जाने वाली नमाज को तो अल्लाह भी कबूल नहीं करता है, तो क्या इसके पीछे भी उनका कोई स्वार्थ है?
बिल्कुल नहीं। नमाज मस्जिद में पढ़ाई जाती है, प्रार्थना मंदिरों में होती है। अगर हिंदू सर्व सब hindu samaj जितना है अगर अपनी प्रार्थना सड़कों पर करना शुरू कर देगा तो सारी सड़कें तो ब्लॉक हो जाएंगी हिंदुस्तान की, फिर तो विकास सारा रुक जाएगा। और जब सब विकास रुक जाएगा तब तो फिर लोग चिल्लाना शुरू कर देंगे। लेकिन वो प्रार्थना जो दूसरे को कष्ट देकर कोई प्रार्थना की जाए या कोई इबादत की जाए जिसमें दूसरे को कष्ट हो, वो प्रार्थना ईश्वर या अल्लाह स्वीकार नहीं करते।
तो majid ali और चंद्रशेखर आजाद का बयान क्या उकसाने वाला है?
majid ali तो अलग बात है, क्योंकि उनका वो चुनाव हार चुके और वो अपना अब नया कोई रास्ता देखने की बात कर रहे हैं, तो उनका तो अलग मैटर है। लेकिन जहां तक चंद्रशेखर की बात है, जिस दिन हमने ये बाइट दी उस दिन भी चंद्रशेखर के बारे में हमने कहा था कि वो केवल अपनी वोट की राजनीति देख रहे हैं। लेकिन जब से दोबारा से bsp ने के mayawati बहन जी ने जो बनाई अपने को, उनको कोऑर्डिनेटर बना दिया अपने भतीजों को आकाश आनंद को, उसी दिन से उनके भाव डाउन हो गए।
उसी दिन से चंद्रशेखर को लगा कि तुम्हारा तो जनाधार खिसक गया, क्योंकि आज भी जो कोर वोटर बसपा का है वो बसपा का ही है, वो चंद्रशेखर का नहीं है, और वो अपना जनाधार ढूंढ रहे हैं जिसमें वो अभी विफल ही रहेंगे, अभी कोई पास होने वाले नहीं है।
उनका तो कहना यह है कि 2027 में या तो सरकार आज़ाद समाज पार्टी की बनेगी, अगर सरकार नहीं भी बनती है तो आज़ाद समाज पार्टी के समर्थन के बिना सरकार नहीं बनेगी।
यह बहुत दूर की कल्पना है। mayawati कह सकती हैं कि मैं मेरे मैं कुछ इतनी सीटें ले आऊंगी सत्ताईस में जिससे कि हो सकता है कि मेरे समर्थन के बिना सरकार ना बने। चंद्रशेखर की आज वो हैसियत नहीं है और नहीं आने वाले बीस तीस साल में होगी। आने वाले बीस तीस साल में बोल रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मतलब आज ही आ, आ गई है, सत्ताईस की तो बहुत दूर की बात है, सपने छोड़ दें। वो यदि mayawati में विलय करें तब तो वो कह सकते हैं कि ये बसपा पार्टी है और इसमें इतने लोग आएंगे तो आ सकते हैं, तो हमारे बिना सरकार ना बने। लेकिन अकेले आजाद पार्टी के दम पर चंद्रशेखर कोई ना तो इतने विधायक जिता, विधायक ही नहीं जिता पाएंगे। पहले तो वो नगीना से जहां से खड़े हैं वहीं से सारे विधायक जिता के दिखाते हैं, पहले तो वही बात कर ले, वो भी नहीं जिता पाएंगे। बसपा का एक अपना कोर वोटर है और बसपा के साथ mayawati जी ने भी मुस्लिम भी लगाए हैं और उच्च जातीय भी उन्होंने अपने साथ लगाई है और हरिजन तो वोट है ही है उनका, हरिजन तो उनका वोट रहेगा ही रहेगा, लेकिन हरिजन भी वो सारा वोट उनका जितना था जो छितर बितर हो गया था वो इसीलिए तो उन्होंने आकाश आनंद को आगे बढ़ाया, इसीलिए तो वो कह रही हैं कि मुझे आगे बढ़ना। अभी आज ही की उसमें यह है कि उन्होंने हरियाणा में भी कोलैबोरेशन कर लिया आपस में, I N D जो चौटाला जी हैं, दुष्यंत चौटाला उनसे, तो वो भी इसीलिए किया कि भाई वो अपना आधार बढ़ा रही है और चंद्रशेखर बहुत दूर के ख्वाब है।
राजकुमार जी, imran masood के बयान पर और चंद्रशेखर आजाद के बयान पर और majid ali के बयान पर आपका क्या विचार है, क्या आप कहेंगे?
देखिए विपिन जी, जहां तक imran masood की बात है, imran masood की तो कई पीढ़ियां बीत गई सियासत करते करते। उनके दादाजी ने की, काजी सुदय साहब ने, उन्हें भी, वो भी, उनको भी लोग यही कहा करते थे कि हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक रहे हैं। फिर रशीद साहब ने की, इमरान के पिताजी ने की, राशिद साहब ने, हालांकि वो किसी उसके सदन के मेंबर तो नहीं बने, लेकिन वहां की लोकेलिटी की सियासत वही करते थे राशिद साहब ही। और रशीद साहब को भी इस जिले में यही कहा जाता कि ये भी हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक रहे और रहे भी। कोई झगड़ा शायद रशीद साहब ने ना कराया हो, कोई झगड़ा शायद इमरान ने ना कराया हो, जब से imran masood इसमें सियासत में आए हैं। जहां तक अब इनकी सियासत की बात है, इनसे इनकी वो तुलना करो, देखिए ना तो माजिद कहीं ठहर रहा इमरान के सामने और ना कहीं अभी चंद्रशेखर जी ठहर रहे हैं। देखिए ये तो बिना मतलब की बातें हैं। अगर राणा जी मेरे से विद्वान आदमी हैं और मैं इनसे अपनी तुलना लग करण के राजकुमार भी इतना ही बुद्धिमान हो जाएगा। देखिए उनकी दाढ़ी सफेद है, मेरी अभी आने लगी, तो कुछ तो अंतर होगा, कुछ तो फर्क होगा। अब जहां तक imran masood की बात है, imran masood सर्व समाज का नेता है, सर्व समाज के लोगों ने उसको सपोर्ट किया, सर्व समाज के बीच में वो रहने वाला आदमी है। और दूसरी बात यह है कि उसने संघर्ष करते करते, अभी वो सत्रह साल से दूर था, वो तो असेंबली जीता भेंट से, निर्दलीय जीत गया था, निर्दलीय जीत कर चला गया था। और, और सुनो, कई कई लोग उसने असेंबली में भिजवा दिए, कई कई लोग। तो अगर उसका जनाधार ना होता, उसकी पकड़ ना होती, तो भाई imran masood की राजनीति में और ये आपके majid ali, इनकी सियासत करने का तौर तरीका तो बहुत अलग है। ये imran masood हो जाएंगे क्या? अभी वो चुनाव हार गए पार्लियामेंट, हार तो जा कोई बात नहीं, हार जीत तो खैर चुनाव में लगी रहे, कोई जीत भी जा कोई हार भी जा है, वही उम्मीदवार जीत भी जा वही उम्मीदवार हार भी जा। लेकिन उसका रीजन देखो, अभी कांग्रेस ने तो उसको फिर पहले राष्ट्रीय महासचिव बना था, कांग्रेस ने फिर उसको इमरान का कद बढ़ाया, लेकिन माजिद जी कहाँ? इस तरह तो इतनी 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 जल्दी तो कोई भी नुमाइंदा पार्टी से अलग भागता ही नहीं, उन्होंने ही उसको खिसका दिया। तो मेरा कहने का मतलब यह है, देखिए सियासत एक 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 जाति धर्म से नहीं हुआ करती, सर्व समाज के लोगों को साथ रखना पड़े, सर्व समाज के लोगों में रहना पड़े, उनके दुख सुख में साझी रहना पड़े। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि इमरान से अगर ये अपनी तुलना करे तो अभी तो इन्हें बहुत समय लगेगा, बहुत लंबा समय लगेगा।
चलिए, तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।